नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TNP News के खास प्रोग्राम अपना बिहार में और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। बिहार विधानसभा के बजट सत्र का आज चौथा दिन है। तमिलनाडु में हो रही बिहारी मजदूरों की हत्याओं को लेकर आज विधानसभा के बाहर बीजेपी ने प्रदर्शन किया। बीजेपी ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बीजेपी विधायकों ने सदन में कुर्सियां पटकी। इसके बाद कार्रवाई से वॉकआउट कर दिया। बीजेपी विधायक हरिभूषण ठाकुर ने उप मुख्यमंत्री का इस्तीफा मांगते हुए कहा कि तमिलनाडु में जिस तरह से मजदूरों की हत्या की गई है, अपमानित किया जा रहा है। तेजस्वी यादव चार्टर्ड प्लेन में बैठकर उनके साथ केक खा रहे हैं, यह शर्म की बात है। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने देश भर के बिजली क्षेत्र में एक राष्ट्र एक बिजली शुल्क नीति की अपनी मांग को दोहराया है। उन्होंने कहा कि बिजली की कीमतों में समानता लाने की तत्काल जरूरत है। नीतीश ने कहा कि हर राज्य देश के निर्माण में निर्णायक भूमिका निभाता है। राज्यों की रचनात्मक भागीदारी के बिना देश के समावेशी विकास के बारे में नहीं सोचा जा सकता। मैंने पहले भी कहा है कि देश में one nation one power tariff होना चाहिए। कुछ राज्य केंद्र सरकार की उत्पादन इकाइयों से उच्च दरों पर बिजली क्यों खरीद रहे हैं। बिहार विधानमंडल की संयुक्त बैठक में राज्यपाल के अभिभाषण पर बहस का जवाब देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार को अन्य राज्यों की तुलना में केंद्र सरकार के बिजली उत्पादन संयंत्रों से अधिक दर पर बिजली मिलती है। उन्होंने कहा कि पूरे देश में एक समान बिजली दर होनी चाहिए और केंद्र सरकार को एक राष्ट्र एक बिजली शुल्क के बारे में सोचना चाहिए। तो बिहार के उप मुख्यमंत्री और राष्ट्रीय जनता दल के नेता तेजस्वी यादव ने केंद्र में सत्तारूढ़ बीजेपी पर बड़ा टिप्पणी की है। तेजस्वी ने बीजेपी की निंदा करते हुए उसे मूल रूप से असामाजिक न्याय की सोच पर आधारित बताया और क्षेत्रीय दलों समेत एक जैसी सोच वाले सभी राजनीतिक दलों से 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी नेता राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का मिलकर मुकाबला करने की अपील की। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार का मूल रूप से दृष्टिकोण असामाजिक न्याय है। तेजस्वी ने कहा कि हम ऐसे भारत के बारे में सोच भी नहीं सकते जो हाशिए पर मौजूद लोगों को तिरस्कार की नजरों से देखता हो। तो विरासत बचाओ यात्रा पर निकले राष्ट्रीय लोक जनता दल के सुप्रीमो उपेंद्र कुशवाहा मोतिहारी पहुंचे, जहां उन्होंने नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के साथ आरजेडी के लोग जो व्यवहार कर रहे हैं उसे सभी लोग देख रहे हैं, लेकिन अब बिहार के लोग आरजेडी के इस व्यवहार को बर्दाश्त नहीं करेंगे। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि नीतीश कुमार को सोचना चाहिए, जब वह अभी मुख्यमंत्री है तो आरजेडी के लोग उनके साथ ऐसा व्यवहार करते हैं और कल वह मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे, आरजेडी के लोग उनके साथ क्या व्यवहार करेंगे।
तो रामचरितमानस पर सवाल उठाकर चर्चा में आने वाले बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर पर हिंदू धर्म गुरु रामभद्राचार्य ने नाराजगी जताई है। बिहार में हो रहे एक यज्ञ में भाग लेने पटना पहुंचे धर्म गुरु ने कहा कि जिन्हें रामचरितमानस का क ख ग घ का भी ज्ञान नहीं, वे ही ऐसी बातें कर रहे हैं। उन्होंने दावा करते हुए कहा कि रामचरितमानस में एक भी अक्षर गलत नहीं है, लोग उसकी व्याख्या को समझ नहीं पा रहे हैं। उन्होंने साफ लहजे में कहा कि इसे लेकर भयंकर राजनीति की जा रही है। आपको बता दें कि शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने रामचरितमानस के कई चौपाइयों को कचरा बताते हुए इसे हटाने की बात कही थी। बिहार की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP News के साथ।